नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम बताएंगे Asclepius wellness private limited company के द्वारा बनाया गया एक फूड प्रोडक्ट जिसे Curcidoc, ये प्रोडक्ट ड्रॉप और कैप्सूल दोनों ही फॉर्मेट में बनाया गया है। आज के सेशन में हम आपको जानकारी देंगे Curcidoc प्रोडक्ट क्या है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, कैसे इसे इस्तेमाल करना होता है, इस्तेमाल के साथ साथ क्या क्या सावधानियां हैं, इन सारी बातों की हम चर्चा आज के सेशन में करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Curcidoc प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट क्या है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों, हल्दी से बनाया गया ये एक लिक्विड और कैप्सूल फॉर्मेट का आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। Curcidoc जो प्रोडक्ट है ये ड्रॉप के रूप में भी आता है और कैप्सूल के रूप में भी आता है। इस प्रोडक्ट को AWPL company Asclepius wellness private limited company के द्वारा बनाया गया है। ये पोषक तत्वों से भरपूर हाई antioxidant, Antaging तथा एंटी इन्फ्लामेटरी प्रोडक्ट है। हल्दी में प्रोटीन, विटामिन ए, कार्बोहाइड्रेट तथा विभिन्न प्रकार के खनिज तत्व पाए जाते हैं। आइए देखते हैं इस प्रोडक्ट के क्या फ़ायदे हैं। हल्दी से बना Curcidoc प्रोडक्ट रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, शरीर के अंदर के सूजन को कम कर स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है, रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है। इसके अलावा हल्दी में जीवाणुओं को नष्ट करने की भी क्षमता होती है। अनिद्रा जैसी समस्याओं के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। Cancer, डायबिटीज़ पीड़ितों तथा Heart attack का खतरा कम करने में ये बहुत ही कारगर प्रोडक्ट है। लीवर से संबंधित समस्याओं तथा सौंदर्य इत्यादि में कारगर है। हाथों व पैरों में होने वाले दर्द से छुटकारा दिलाता है। हल्दी से शरीर का अतिरिक्त चर्बी भी कम होता है। हल्दी का इस्तेमाल रक्त शोधन के रूप में किया जाता है। हल्दी में Antaging के गुण मौजूद होते हैं, जिससे त्वचा संबंधी समस्याओं में हमें निजात मिल जाता है। हल्दी का सही मात्रा में इस्तेमाल से हमारा दिमाग काफ़ी तेज होता है। आइए देखते हैं इसके इस्तेमाल के तरीके और सावधानियों के बारे में। Curcidoc प्रोडक्ट को ओपन करने के 30 दिनों में इसे इस्तेमाल कर लेना है। Curcidoc ड्रॉप प्रोडक्ट को एक एम एल ज़रूरत के अनुसार लेना है। Curcidoc capsule प्रोडक्ट को एक से दो दिन में दो बार ज़रूरत के अनुसार लेना है। Curcidoc प्रोडक्ट को ठंडे और सूखे स्थान पर रखना है। प्रोडक्ट को डायरेक्ट सूर्य के प्रकाश से दूर रखना है। इस प्रोडक्ट को प्रेग्नेंट वुमेन्स को इससे सेवन नहीं करने देना है। एक बात और, यदि ड्रॉप है तो उसे एक एम एल देना है ज़रूरत के अनुसार, और यदि कैप्सूल है तो एक या दो कैप्सूल दिन में दो बार ज़रूरत के अनुसार देना है। तो दोस्तों, I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, आज के सेशन में हमने बताया आपको कि Curcidoc प्रोडक्ट क्या है, इससे क्या बेनिफिट्स है, कैसे इस्तेमाल करना है, यदि ड्रॉप है तो कितना एम एल यूज करना है, यदि कैप्सूल है तो कितना कैप्सूल यूज करना है, और इसकी सावधानियों के बारे में। तो दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।